Hi everyone, myself Seema, स्वागत है आपका अचीवर्स ऑनलाइन क्लासेस में। आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो डिस्कस करेंगे आपका सब्जेक्टिव एग्जाम, ठीक है, जिसको मेंस भी बोल सकते हैं। वो हम डिस्कस करेंगे कि आपको उसकी प्रिपरेशन कैसे करनी है और क्वेश्चनों का लेवल कैसे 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 आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपका सिलेबस तो यही रहेगा, कुछ बेसिक सी चीज़ें जो आपको पता होनी चाहिए और पता भी होगी। तो आपका जो एग्जाम है 150 मार्क्स का होगा, ठीक है, ये सभी को पता है। इसमें आपके 18 क्वेश्चन आएंगे जिसमें से आपको 15 15 अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। तीन क्वेश्चन में आपकी चॉइस चलेगी। आपको पहले ही ध्यान से रखनी है ये चीज़ें कि ये वाला मुझे अच्छे से आता है, ये नहीं आता, उसी क्वेश्चन को छेड़ना है, ठीक है। ऐसा ना हो कि उसमें आपको तीन पार्ट पूछे गए हो, जैसे टू प्लस टू प्लस फोर, ठीक है, और एक पार्ट आपको बहुत अच्छे से आता है और भाग के आपने वो वाला छेड़ दिया और ये वाले ना आते हो। आपको मान ले सिक्स प्लस फोर कुछ भी, क्योंकि आपके क्वेश्चनों को डिवाइड किया हुआ है, लास्ट जो पेपर हुए हैं उनमें हमने ऐसे देखा है कि क्वेश्चनों को डिवाइड किया हुआ है, ऐसे करके भी क्वेश्चनों को दस मार्क्स का बनाया गया, छः प्लस फोर इसको भी टेन मार्क्स का बनाया गया, फाइव प्लस फाइव इसको भी टेन मार्क्स का बनाया गया, ठीक है। तो आपको स्ट्रेटेजी ध्यान में रखनी है कि आपको ये वाला भी अच्छे से आना चाहिए, ये वाला भी, तभी आप उसको छेड़ सकते हो, ठीक है, तभी उसका पार्ट आप अच्छे से अटेम्प्ट करोगे। अगर ये हुआ कि आपको आधा आता आधा बिल्कुल नहीं आता तो उसको मत छेड़ना, जो पूरा कंप्लीट अच्छे से आता है तो उसको ही छेड़ना। उसके बाद लास्ट में अगर नहीं आते हैं क्वेश्चन तो ही उनको छेड़ सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, पहली बात। तो आपको फिफ्टीन क्वेश्चन करने हैं, तीन की आपकी चॉइस और अच्छे से आप उनको सिलेक्ट करके रखना। उसके बाद सेकंड चीज़ आपको याद रखनी है, इसमें आपको जो सीट मिलने वाली है वो प्लेन मिलेगी, ठीक है, प्लेन सीट मिलेगी और सीट की जो लिमिट है वो क्या है, थर्टी सिक्स आपको सीट मिलेंगी, ठीक है। जो कागज पेपर आपको मिलेगा वो थर्टी सिक्स होंगे, जैसे ऐसे करके स्टैंडिंग तो एक एक करके तो थर्टी सिक्स मिलेगा, ठीक है। अगर दोनों तरफ से लगाए तो वो खुद कितना हो जाएगा, सेवेंटी टू हो जाएगा, ठीक है। तो आपको पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन है अटेम्प्ट करने हैं, तो आपको दो ढाई सीट में ही एक क्वेश्चन को कवर करना होगा। ऐसा ना हो कि पहले दूसरे क्वेश्चन को बड़ा तीन तीन चार चार सीट पे कर दो और उसके बाद लास्ट के क्वेश्चन ना ही रह पाए, ठीक है, अच्छे से ना कवर कर पाओ उनको। तो वो सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद ये हो गया। नेक्स्ट जो पॉइंट है आपका, ये नेक्स्ट जो चीज़ें रहेगी वो आपको क्या याद रखनी है कि आपको अपने क्वेश्चन का जो टाइमिंग है वो ध्यान रखना है। आपके हर क्वेश्चन का टाइमिंग आपको 12 मिनट मिलेगा, तो आप 12 मिनट मत मत मानो, 10 मिनट मान के चलोगे, ठीक है। 10 मिनट एक क्वेश्चन के लिए आप मान के चलोगे, क्योंकि अब हमारे पास तीन घंटे हैं। जब हम पेपर को ओपन करते हैं ना तो दस मिनट तो हमारी पूरे क्वेश्चन पेपर को पढ़ने में, समझने में थोड़ा होपलेस हो जाते हैं, उन चीज़ों में चली जाती है, और पाँच से दस मिनट हमारी लास्ट में चली जाती है, ठीक है, चीज़ों को चेक करने में, देखने में, फटाफट लिखने में या बीच में सिग्नेचर वगैरह होने में। तो आप एक क्वेश्चन को दस मिनट लगा के चलिए, ठीक है, दस मिनट लगा के आपको क्वेश्चन को चलना है और पूरा करने की कोशिश भी दस मिनट में ही कीजिए, एक दो मिनट ऊपर नीचे हो सकता है। तो ये आपका टाइमिंग होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन का जो कंटेंट है वो अच्छा लिखना, जितना कोशिश हो सके अच्छा उस क्वेश्चन के राउंडेड ही होना चाहिए, क्वेश्चन से इधर उधर नहीं भागना है, ये भी चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। तो अभी हम चलते हैं अपने सिलेबस की तरफ। तो वो यही आपका सिलेबस रहेगा जो आपका पहले था, अब तक कुछ ऐसी भी न्यू जो चीज़ें वो सामने नहीं आई है, यही वाला आपका जो सिलेबस है वो रहने वाला है, ठीक है। तो सिलेबस को ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए सिलेबस को जो अभी अभी आपने पढ़ा हुआ है ना, अभी अभी थोड़े दिन पहले आपने पढ़ा हुआ था, ऑलमोस्ट बच्चों ने ये मुझे नहीं लगता ये कंप्लीट किया भी होगा। कुछ ही बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने एक एक टॉपिक को कंप्लीट किया होगा, कुछ का रिवीजन रहता होगा, कुछ का नहीं रहता होगा। तो अभी आप इसको पहले तो सारा रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। अब ये मत सोचिए कि मैं इस, इस पार्ट में से कर लूँ, इस पार्ट में से कर लूँ। वर्ल्ड हिस्ट्री को बहुत ही बेस्ट रखिए, एंशियंट को बेस्ट रखिए, मॉडर्न को बेस्ट रखिए, और जो है मेडिवल में कोई ज़्यादा आपके टॉपिक नहीं बनते, पर मेडिवल को भी आपको करना है, ठीक है। पर ज़्यादा जो पार्ट है इन तीनों का रहेगा, फिर उसके बाद मेडिवल का रहेगा। बाकी नहीं पता एग्जामिन का माइंड क्या ही घूमे, अब तक का जो पेपर हुआ उसमें ऐसा ही था, ठीक है। वर्ल्ड में से ज़्यादा आने के चांस रहेंगे, तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। तो पहला ही पार्ट है हड़प्पन सिविलाइजेशन। अभी थोड़ा सा मैं आइडिया देती हूँ आपको कि कैसे कैसे क्वेश्चन आपको करने हैं। इसमें से सीधा सीधा क्वेश्चन ये टाउन प्लानिंग का ही आता है कि जो क्वेश्चन इसी को बना देते हैं पूरा कि यहाँ की जो टाउन प्लानिंग थी यहाँ कैसे थी, ठीक है, कैसे नगरों को प्लान किया गया था। तो उसमें आपको पूरी उसकी स्ट्रेटेजी अच्छी वाली याद रखनी है। कैसी अच्छे वाली कि ये नहीं कि आपको एक कहानी के रूप में मेन मेन अच्छे अच्छे पॉइंट आपको इसमें लिखने हैं, ठीक है, कि यहाँ पे एक सिस्टमैटिक तरीके से घरों को बनाया गया था, ठीक है, घरों के बाहर सड़कें, मतलब घरों का दरवाजा कैसे खुलता था, पानी कहाँ नालियों से जाता, अच्छी व्यवस्था से नालियाँ बनाई गई थी, ग्रिड पद्धति में घरों को बनाया गया था। एक पूरे सिस्टम से पूरे टाउन के बारे में आपको पानी एक सिस्टम से बाहर, गाँव से बाहर जाता था, पानी ऐसे भरता नहीं था। तो आपको एक पूरी टाउन प्लानिंग, सड़कें कितनी चौड़ी थी, कैसी थी, स्नानागार, ये सब चीजें आपको उसमें बतानी है कि जिससे साफ सफाई का भी विशेष ध्यान रखा गया, चीजों को दिखने में भी सुंदर लगे, इस तरह की टाउन प्लानिंग यहाँ पे थी, ठीक है। यहाँ का जो धर्म है, धार्मिक चीजें, जितने भी देवता हमने पढ़े हैं, जितने भी उनकी बातें हमने पढ़ी है, वो सारी आप इसको रिलीजन में याद रखनी है, ठीक है। इकोनॉमी, व्यापार उनका किसके साथ होता था, क्या क्या व्यापार होता था और कहाँ कहाँ से व्यापार होता था, सामाजिक चीजें मतलब किस तरह के वो वस्त्र पहनते थे, वो सारे एक सिस्टम से हमने पढ़ा हुआ, उसी को एक जो भी पॉइंट पूछा गया उसी के चीज के लिए आपने हेडिंग बनाया और उसके बारे में लिख देना है, ठीक है। लिपि के बारे में, स्पेशल लिपि के बारे में इसमें ऐड किया गया है कि लिपि क्या थी। फिर लिपि पहले इन्होंने अब तुमने अपनी हड़प्पा की लिपि बतानी है, ठीक है। उसके बाद आपको बताना कि सबसे पहले इसकी खोज किसने की, स्टार्टिंग किसने की, कितने इसमें सिंबल है, किस तरह की लिपि है, वो हर तरह की चीजें आपको याद रखनी है। तो ये पूरा का पूरा आपको हड़प्पा के बारे में याद रखना है, ये मेन है, बट आपको इसके बारे में और पॉइंट क्या याद रखने हैं कि हड़प्पा के बारे में किसने कहा कि इसकी खोज कैसे हुई है, किसने अलग अलग डेट मेंशन बताई गई है कि किसने कहा कि इसकी खोज इस डेट पर हुई है, इसकी खोज इस पर हुई है, तो सबकी अलग अलग पॉइंट लिखने हैं आपको। उसके बाद इसके पतन डिक्लाइन के कारण तो जरूर आपको याद रखने हैं कि इसके पतन के कारण क्या रहे हैं, और सबकी अपनी अलग अलग स्टेटमेंट थी, सबके राइटरों के नाम लिखने हैं और उनके बाद उनकी स्टेटमेंट लिखनी है। ऐसा नहीं है कि आप बता दो कि ये मलेरिया था, एक मलेरिया से पतन हुआ है या फिर बाढ़ आई इससे पतन हुआ है, ठीक है, ऐसा नहीं कर सकते आप। आपको स्पेशली उसके बारे में पहले राइटर जिसने जो भी कहा है, भाई इसने कहा है आर्यो क्या, मार्टिन हिलर, हिलर ने क्या कहा, वत्स ने क्या कहा, ये सारे आपके नाम लिखने, उसके बाद आपने उनकी स्टेटमेंट लिखनी है कि ऐसे ऐसे उन्होंने ऐसा कहा है कि मलेरिया के कारण पतन हुआ है, बाढ़ बहुत ज़्यादा होगी, जनसंख्या का दबाव पड़ गया, या फिर आर्यों का आक्रमण है, वो सारी चीज़ें आपको, वो स्टेटमेंट सारी की सारी आपको करनी है। उसके बाद नेक्स्ट जो रहेगा आपका वैदिक इरा। वैदिक इरा में आपको अगर आपका टॉपिक का नाम ही डाल दिया तो इसको आपने पूरा कंप्लीट तरीके से इस टॉपिक को पढ़ना है, कुछ भी आपसे पूछ सकता है। पहले आर्यों का आगमन, सबने अपनी अलग-अलग स्टेटमेंट दिए, किसी ने कहा वो तिब्बत से आए हैं, किसी ने कहा गंगा नदी के दोआब क्षेत्रों से आए हैं, किसी ने कहा यहीं से ही आए हैं। तो वो सारे के सारी जो चीज़ें हैं वो आपको लिखनी है इसके बारे में कि आर्य कहाँ से भारत आए हैं, ठीक है, तो वो आपको याद रखनी है। उसके बाद यहाँ पे ऋग्वैदिक उत्तर वैदिक दोनों पार्टों को अलग-अलग से पढ़ना है, क्वेश्चन को कैसे भी पूछा जा सकता है कि दोनों में डिफरेंस बताइए, ठीक है, और उसकी राजनीति कैसी थी, इसकी राजनीति कैसी थी, इनकी संस्थाओं के बारे में जो सभा, विदत, ये समिति, ये संस्था, इनके बारे में याद रखना है आपको। तो वो एक डीपली आपको इसके बारे में पढ़ना, वेद सारे पढ़ने और वेद के बीच की जो डेफिनेशन भी पढ़नी है और उन वेदों का क्या ही रोल रहा है, उनकी ज्ञान का, उनकी शिक्षा का आज के टाइम में क्या ही रोल है, इस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपका, ठीक है। कैसे कैसे वेद स्टार्ट हुए और कहाँ तक आए, कहाँ लिखे गए, गुप्त काल तक, वो सारे पॉइंट आपको एक दूसरे से कोरिलेट करके याद रखने हैं, ठीक है। क्वेश्चनों का थोड़ा सा मेथड आपको समझना है किस तरीके से, सीधा क्वेश्चन ना पूछा गया, अगर टेढ़ा पूछा गया क्वेश्चन टॉपिक के अंदर से ही होगा, समझना है बस कैसे पूछा गया है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है द राइज ऑफ मगध और इन रिलेशन सोलह महाजनपद, ठीक है। पहले आपको सोलह महाजनपद याद करने हैं, उनकी कैपिटल याद करनी है, ठीक है। कैपिटल याद करना, उन थोड़ी थोड़ी उनके डेफिनेशन भी जो भी उनके बारे में है वो याद रखना है सोलह महाजनपद में जो भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट रहेगा कि वो महाजनपद का जो उदय मगध का ही क्यों हुआ, मगध का ही, तो वो तो आप अच्छे से कर पाओगे कि मगध ही सोलह महाजनपद में से ऊपर सामने क्यों आया, ऐसा क्या ही कारण रहे थे। तो वो कारण सभी को पता है, लोहे की खोज हो चुकी थी, वो उसके जो है गंगा नदी के दोआब वाले क्षेत्र में वो मध्य घाटी में स्थित था। उसके बाद जो है धान की खेती स्टार्ट हो चुकी थी, यहाँ के जो शासक थे वो कूटनीतिक थे, और शासकों की जो कूटनीति रही है जिसमें युद्ध हुआ या वैवाहिक संबंध हुए, वो सारे हमें बिंबिसार की जो भी कूटनीतियां रही हैं लिखने हैं, उनकी योग्यता जो रही है, वो सब इसके अंदर मगध के उदय में। क्वेश्चन देख लेना कितने नंबर का है, किस हिसाब से पूछा गया है, ठीक है, तो वो सारे आपको महाजन पद में याद रखने हैं। नेक्स्ट है, इसमें आपसे स्पेशल पूछा गया बुद्धिज्म और जैनिज्म के बारे में, ठीक है, उनका उदय क्यों होता है। तो जो बुराइयां आने लगी थी, बुराइयां फैलने लगी थी उत्तर वैदिक काल के एंड की, उत्तर वैदिक काल में जो बुराइयां आने लगी थी वो आपको लिखनी है कि भाई इनका उदय क्यों हुआ बुद्धिज्म और जैनिज्म। उनकी बुराई लिखने के बाद फिर अगला जो क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ उसके बारे में लिखना, चाहे उसमें आपसे बौद्ध और जैन धर्म के बारे में पूछा जाए या फिर उनकी शिक्षाएं के बारे में, उनकी क्या क्या एजुकेशन थी, या फिर उनके कौन कौन से पार्ट थे, जैसे वज्रयान था, हीनयान था, महायान था, ऐसे पूछा जाए, ठीक है, उनकी संगतियां आपसे पूछी जा सकती है। और कोई उनके सारे के सारे पार्ट को, उनकी सबसे पहले शिक्षाएं जो आपको याद रखनी है, शिक्षाएं क्या क्या थी वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इन दोनों का कंपैरिजन क्या था कि जो ये है जैन धर्म वाले स्यादवाद, इसको अनेकवाद को मानते थे, और ये वाले जो हीनयान वाले हैं किसको मानते थे, महायान वाले किसको मानते थे, वो सारा आपको डीपली इसमें थोड़ा याद रखना है। तो उसके बाद चाहे उसकी राइज है, उदय पूछ ले आपसे, उनकी टीचिंग शिक्षाएं पूछ ले, कंपैरिजन पूछ ले और उनका इफेक्ट पूछ ले जो सोसाइटी और ट्रेड पे पड़ा है, कौन कौन सी शैली आई है, उसके हिसाब से आपको पता बड़े बड़े मंदिर बनने लगे थे, आसपास लोग वहीं बसने लगे थे, ठीक है, और इसका ट्रेड पर, व्यापार पर क्या फ़र्क पड़ा, क्योंकि आना जाना बौद्ध धर्म के लोग और प्रचार करने के लिए बाहर गए, वहाँ के लोग यहाँ से शिक्षा लेने आए, तो इसका व्यापार पर, ट्रेड पर, आने जाने पर क्या ही इफेक्ट पड़ा, तो वो सारी चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट जो हम करेंगे वो करेंगे मौर्याज के बारे में। मौर्याज के बारे में आपको क्या याद रखना है, सबसे पहले मौर्य के उत्पन्न होने के कारण, कारण क्या थे इसके उत्पन्न होने के कारण, तो कारण यही था कि जो धनानंद ने अपमान किया था उसका, ठीक है, उसके बाद जो एक अच्छा साम्राज्य बनाना बनाना चाह रहा था, चाणक्य की कूटनीति इसमें आप लिखोगे तो वो सारे इसके राइज उदय होने के जो कारण आपको पता होने चाहिए। और उसके बाद इसका जो प्रशासन है वो तो सबसे इंपॉर्टेंट है ही, चंद्रगुप्त मौर्य का प्रशासन, पूरे इसके मंत्री है, मंत्रियों को कौन कौन सा पद मिला था, क्या क्या उनका कार्य था, किस किस विभाग में क्या कार्य करते थे, वो इसके अंदर आपको लिखना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो है अशोक के बारे में आप लिखोगे। अशोक के बारे में सबसे मेन उसकी धर्म नीति पूछी जा सकती है, क्या है उसकी धर्म नीति रही थी, ठीक है, उसने अपने धर्म के मतलब उसने क्या ही जनता के लिए, समाज के लिए कल्याणकारी कार्य सारे उसके पूछे जा सकते हैं, क्या ही कल्याणकारी कार्य इसने किए थे, क्या ही कुछ उसने नया किया था अपने अभिलेखों में, अपने राज्य का, राज्य के लिए इसने क्या कुछ ऐसा किया, ठीक है, और किस चीज़ों से वो मतलब सब अपना माइंड उसने पूरा डाइवर्ट किया था, क्या कुछ कारण रहे थे, तो उसकी पूरा अशोक को आप पूरा ही लेके चलिए, उसके शिलालेख, अभिलेख, गुहा लेख, ठीक है, सारे आपको लेकर चलने हैं, उसकी धर्म नीति लेके चलनी है, उसने कहाँ कहाँ भेजा अपने बेटों को, वो सब इसमें आपको ऐड करना है।
Decline and fall of Maurya empire, पतन के कारण भी, पतन के कारण क्या रहे कि अशोक की जो ये नीति रही है, ठीक है, बौद्ध धर्म उसने अपना लिया था तो उसने अपनी सेना को घटा दिया था। सेना घटाना भी कहीं ना कहीं उसके पतन के कारण बने हैं। कंप्लीटली उसने अपने राज्य की तरफ ना ध्यान देके अपनी नीति, अपने माइंड को पूरा का पूरा बौद्ध धर्म की तरफ कर दिया था और उसके जो उत्तराधिकारी थे वो भी बौद्ध धर्म ले चुके थे और कुछ उत्तराधिकारी उसके कमजोर थे, इस वजह से भी कहीं ना कहीं ये कारण बना इसके डिक्लाइन का, ठीक है, क्योंकि सेना घटेगी तो अब जब उस पर कोई अटैक करेगा तो उनका सामना नहीं कर पाएगी, ये सब कारण इसके रहते हैं। तो इस तरह के इसके पतन के कारण आपको पढ़ने हैं। नेक्स्ट है गुप्ताज। गुप्ताज में सबसे पहले गोल्डन पीरियड, उनकी गोल्डन पीरियड में उनके सारे वो नवरत्न याद करने हैं, जो जो खोज हुई है वो पढ़नी है, जो भी पुस्तकें लिखी गई है वो याद रखनी है, वो सब उसके गोल्डन पीरियड के अंदर आएगी। जो भी स्थाप, जो भी मंदिर वगैरह बने हैं वो भी गोल्डन पीरियड के अंदर आएंगे, ठीक है, तो इसके अंदर ये आएगा। उसके बाद समुद्रगुप्ता, समुद्रगुप्ता में आपको क्या करना है, उसके दक्षिण के जो अभियान रहेंगे वो दक्षिण में जिसने अभियान की है, उत्तर में जो अभियान की है, जो, जो जिस जिसके साथ उसके युद्ध हुए हैं वो सारे समुद्रगुप्त के अंदर आपको याद रखने हैं। उसके बाद चंद्रगुप्ता विक्रमादित्य, जो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य है इसके बारे में आपके इसके जो युद्ध हुई है, जो सिक्के चलाए हैं, किसको हराया है, इसकी कोई नीतियां हैं क्या कुछ इसने किया, वो सब इसमें आएगा। फिर प्रशासन है, प्रशासन के अंदर आपका जो धार्मिक चीज़ें हैं, ट्रेड है, कॉमर्स है, व्यापार, सब इसके अंदर आएगा। कहाँ का व्यापार करते थे, कितना टैक्स लेते, क्या कुछ था इनका। उसके बाद हर्षवर्धन पुष्यभूति वंश, पुष्यभूति डायनेस्टी में कंप्लीट ही करना है इसको, जितना भी इसके बारे में इनकी इंट्रोडक्शंस है, इनके फादर, उसके बेटा, सब के बारे में, इनके युद्ध किस किस के बीच हुए, क्या ही इनकी प्रशासन की नीतियां रही है, वो सब आपको पढ़ना है, ठीक है। तो किसी भी तरह से आपसे पूछा जाए। अब ये लिखा हुआ है society and economy from Vedic till seventh century, ये अलग से स्पेशल आपको बताया गया है कि सोसाइटी और इकोनॉमी, इनका जो समाज है और आर्थिक चीजें रही है वैदिक काल से और एंड पुष्यभूति वंश तक, वो आपको डिटेल में पढ़नी है, ठीक है। अभी तो आपको प्रशासन पर जोर दे रहे हैं तो यहाँ स्पेशल बताया गया कि आपको उनकी सोसाइटी और आपको इनकी इकोनॉमिक के बारे में भी अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है सल्तनत काल में चलेंगे आप, सल्तनत इरा, ठीक है, the defeat of Hindu kingdom and the establishment of Delhi सल्तनत, मतलब उनको कैसे स्थापित किया गया, जो दिल्ली सल्तनत है वो कैसे स्थापित हुई, किस किस का रोल रहा। तो उस वक्त उत्तर भारत के जो राजवंश चल रहे थे, जिसमें आपके पाल वंश थे, राजपूत वंश, गुर्जर प्रतिहार, वो सब चल रहे थे उत्तर भारत में। उनके साथ इनकी जो फाइट होती है, युद्ध होता है, और उनके बाद उनका पतन और इनका उदय होना और यहाँ पे स्थापित हो जाना क्या, एक दिल्ली सल्तनत, जिसमें आपको कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में अच्छे से पढ़ना है, इल्तुतमिश के बारे में अच्छे से पढ़ना है, ठीक है, ये चीजें आपको याद रखनी है।
इसमें आपको किस किस के बारे में पढ़ रहा है, कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में पढ़ना है, ठीक है, इल्तुतमिश के बारे में आपको पढ़ना है, और हाँ अलबरूनी के बारे में थोड़ी डिटेल आपको पढ़ लेनी है। अलबरूनी भारत आया था तो उसके बारे में काफ़ी डिटेल है, तो अलबरूनी के बारे में पढ़ लेना है। उसके बाद कुतुबुद्दीन ऐबक है, बलबन है, इल्तुतमिश है, अलाउद्दीन खिलजी की जितनी भी नीतियां हमने बहुत डिटेल में पढ़ा हुआ है, अलाउद्दीन खिलजी की जो नीतियां है, मोहम्मद बिन तुगलक की नीतियां हैं, उसके बाद आपका फिरोज शाह तुगलक की नीतियां हैं, इनके बारे में आपको पढ़ना है। और जब ये दिल्ली सल्तनत आप पढ़ो, उसके जो एंडिंग में आप जाकर हम हमेशा जो क्लास रहती है वो क्या रहती है, उनके जो आर्किटेक्चर है, संस्कृति है, कला है, उनकी जो शैली है, कहाँ कहाँ की शैली उन्होंने प्रयोग में की गई है, कौन कौन सी शैलियों का मिश्रण है, वो सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये चीज़ें भी आपको याद रखनी है। उसके बाद नेक्स्ट है मुगल। मुगल में आपको बाबर से स्टार्टिंग करनी है, तो बाबर के जो भी युद्ध वगैरह होते हैं, बाबर ने जो भी युद्ध की हैं, जो भी उसके अभियान रहे हैं, वो आपको करने हैं इसके अंदर। और उसके बाद जो आपका आता है बाबर के बाद हुमायूं। हुमायूं में आपको मेन शेरशाह सूरी के बारे में पढ़ना है, उसको पूरी डिटेल आपको शेरशाह सूरी के बारे में आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हुमायूं, शेरशाह सूरी, ठीक है। उसके बाद जहांगीर की चित्रकला जो है उसके बारे में अच्छे से जानना है कि उसकी चित्रकला में क्या कुछ खास चीजें थी। ऐसे ही आपको शाहजहां की स्थापत्य कला के बारे में पढ़ना है, अकबर के बारे में पढ़ना है, और अकबर की जो भी अभियान रहे हैं, जितनी भी नीतियां रही है, वो सभी आपको इसके बारे में पढ़नी है, ठीक है। मेन है फिर लास्ट में फिर हम वही पढ़ते हैं, पॉलिटी, उनका प्रशासन है, सोसाइटी, इकोनॉमी, वो उनके साथ साथ ही चलेगी। इसमें आपको उनकी मनसबदारी प्रथा, जागीरदारी प्रथा, ठीक है, जो मनसबदारी है, जागीरदारी है, ये काफी इंपॉर्टेंट है। सामंतवादी जो भी प्रथा रही है इनके काल में, हम पढ़ते हैं पूरा डिटेल में मनसबदारी और जागीरदारी प्रथा को, वो आपको मेनली याद रखनी है, वो आपको अच्छे से पढ़नी है, ठीक है। मेडिवल पीरियड में सोसाइटी एंड कल्चर्स वही है भी जो है, जो मेडिवल में जैसे हम पढ़ते हैं ना, जो इसके अंदर, हाँ, भक्ति मूवमेंट्स और सूफीज्म, भक्ति मूवमेंट और सूफीज्म, इनको बहुत अच्छे से पढ़ना है। अभी तो शायद इसका कोई क्वेश्चन नहीं आया, पर अभी इसकी डिटेल आपसे पूछी जा सकती है कि किसी की भी, हाँ आए हैं क्वेश्चन, दो आए थे इससे रिलेटेड, तो एक वो मेरा वाला था और एक और क्वेश्चन था। तो आपको क्या करना है कि उसके बारे में पूरी डिटेल आपसे किसी एक का भी, जैसे बोल दिया शंकराचार्य या बोल दिया मीरा, किसी के बारे में आपको डिटेल पूछी जा सकती है, दो तीन आपको दे दिए, या फिर कबीर की और इनकी नीतियां आपसे पूछ ली गई, तो ये चीजें आपको याद रखनी है, बहुत ध्यान से पढ़नी है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं, अब की बार सूफी में से आने के ज्यादा चांस है, तो सूफीवाद को बहुत अच्छे से पढ़ लेना, सूफीवाद से अब भी क्वेश्चन आया था।
मेडिवल आर्किटेक्चर्स, वही आर्किटेक्चर्स का मतलब है जो मुगल काल में जो भी चीज़ें बनेगी, सल्तनत काल में जो भी चीज़ें बनेगी, चाहे वो हुमायूं के काल में बनी हो, चाहे वो बाबर के काल में, चाहे अकबर के काल में, कुछ भी बना हो, चाहे जामा मस्जिद है, चाहे लाल किला है, चाहे किसी का मकबरा है, ठीक है, उनकी आपसे पूछा जा सकता है कि इसमें कौन कौन से पत्थर का यूज़ किया हुआ है, इसमें कौन सी कला का यूज़ किया हुआ है, ये किसके टाइम में बनाया गया था, ठीक है, इसकी जो क्लास एरिया कैसी थी, वो सारी आपसे पूछी जा सकती है। तो उन दोनों के हर चीज़ को एक अच्छे से उसमें आपसे सीधा ही क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आपको जो है जो मध्यकालीन भारत है उसमें आप मुगल काल की स्थापत्य कला के बारे में कुछ बात बताइए। तो आप जैसे ही लिखोगे तो उसमें क्या लिखोगे, तो आपने कोई किसी की भी अलग अलग चीज़ें ले लेनी है और उनके बारे में पूरा दस नंबर में आ जाएगा, तो आपको डिटेल उनके बारे में लिखनी है। किसी का मकबरा ले लिया, किसी की जो कला वो ले ली आपने, चित्रकारी ले ली, किसी का कुछ भी मतलब आपने किसी का जो भी है गुरु ये गुंबद वगैरह बनाए गए थे, वो सब आपको डिटेल में लिखनी है, उनके बारे में क्या शैली इसमें यूज़ की गई है, कैसा पत्थर इसमें यूज़ किया, किसने ये बनवाया, कहाँ पे बनवाया, तो इस तरह से आपको अपना पूरा क्वेश्चन कवर करना है, ठीक है। उसके बाद आता है आपका फ्रीडम मूवमेंट, ठीक है। फ्रीडम मूवमेंट आपको ने अच्छे से पढ़ा होगा आप भी। इसमें क्या है, आपको पूरा ही डिटेल में जानना है कि कैसे इसकी स्टार्टिंग होती है, ठीक है, किसने इसकी स्टार्टिंग होती, क्या कारण रहे हैं इसके। आपको सभी को पता है कि जब हम स्टार्ट करते हैं तो इसकी जो जो स्टार्टिंग है जगह जगह से पहले ही हो चुकी थी, ठीक है। जो सैनिक है धीरे धीरे कहीं ना कहीं विद्रोह करते रहते थे, वो सारी चीज़ें आपको इसके नेचर में ऐड करनी है, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन से बहुत पहले अठारह सौ छह तक, सत्रह सौ के एंड तक तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई सैनिक विद्रोह हो रहे थे, तो वो सब आपको ऐड करने हैं इसके अंदर नेचर्स में। और कारण तो इसके सब यही है कि जो कारण आप, कारण में आपको यही ऐड करना है कि जो उनके साथ भेदभाव हो रहा था, सैनिकों के साथ भेदभाव हो रहा था, या फिर उनको अच्छे पदों पर नहीं मिला था, उनको कहीं दूर स्थानों पर भेजा जा रहा था, वो सब इनके नेचर और केजेस में आ जाएगा, ठीक है। लीडरशिप भारत में कौन अपनी अपनी सेना को टैकल कर रहा था, जैसे नाना साहब कहाँ पर कर रहे थे, लक्ष्मीबाई कहाँ पे कर रही थी, तात्या टोपे कहाँ पे कर रहे थे, अब्दुल्ला खां कहाँ पे कर रहे थे, और उनका जो मुकाबला किस किस अंग्रेजों के साथ हो रहा था, तो वो अंग्रेज कौन लीडरशिप में थे, तो वो याद रखने हैं, ठीक है। उसके बाद आपको इनका जो कंक्लूजन है, उनके जो कारण है, उनके जो इम्पैक्ट है, वो सब आपको पढ़ने हैं। इम्पैक्ट में मतलब उनका जो इम्पैक्ट रहेगा बाद में जो आपको आएगा अठारह सौ अट्ठावन का अधिनियम, वो उनके इम्पैक्ट में आएगी चीज़ें, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है the social religion reform movement and the rise nationalism. ये अच्छे से हम पढ़ते हैं पूरा का पूरा, जो हमने अच्छे से डीप से पढ़ा हुआ है, तो ये आपके वही सारे सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन है, चाहे इसमें राजा राम मोहन राय है, दयानंद सरस्वती है, इनके बारे में डिटेल आपसे पूछ रहे थे, ईश्वर चंद्र विद्यासागर है, किसी एक के बारे में भी आपको डिटेल में पूछ लेंगे, या फिर आपसे पूछ लेंगे कि भी इनका आपको इनके जो जो राजा राम मोहन राय है, इनकी शिक्षाओं के बारे में बताइए, इनकी जो समाचार पत्रों के बारे में बताइए, या इन्होंने क्या क्या कार्य किए, इस तरह की चीजें आपको डिफाइन करनी है, ठीक है। उसके बाद इंडियन फ्रीडम मूवमेंट अठारह सौ पचासी, कांग्रेस जब बनेगी ना, कांग्रेस बनने के बाद उदारवादी उग्रवादी दो पार्ट भी बनेंगे, बीच में बंगाल विभाजन भी होगा, सूरत अधिवेशन भी होगा, ठीक है, मुस्लिम लीग की स्थापना भी होगी, और उसके बाद जो भी क्रांतिकारी आएंगे सारे के सारे वो सभी इसी के अंदर आएंगे। हम क्रांतिकारियों को भी पढ़ते हैं ना, तो वो क्रांतिकारी भी इसी के अंदर आएंगे, ठीक है। तो वो चीजें आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट जो आपका रहेगा आपका संविधान, ठीक है। संविधान में आपको क्या पढ़ना है इसके अंदर, इसमें आपको सत्रह सौ तिहत्तर अधिनियम से स्टार्ट होके उन्नीस सौ पचास तक जब हमारा भारतीय संविधान बनता है, तैयार होता है, वहां तक की सारी डिटेल आपको इसके बारे में पढ़नी है, ठीक है। तो वो सारी डिटेल आपको इसके बारे में जाननी है। उसमें सारे के सारे आपके जो भी समितियां बनेगी, स्वतंत्रता से पहले जो संविधान सभा का गठन होगा, उसके बाद जो गठन होगा, कौन-कौन मेंबर होंगे, कितने डिपार्टमेंट होंगे, कौन-कौन उसके सदस्य होंगे, सारी चीजें आपको याद रखनी है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है the rise of ancient civilization with special reference. हाँ, मेसोपोटामिया, मेसोपोटामिया के बारे में पूरा आपको डिटेल में पढ़ना है इसमें कि जो मेसोपोटामिया है इसकी जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बुक वो तो आपको अच्छे से करनी ही है, ठीक है, उसमें से सारे करनी है। बाकी इसकी जो डिटेल है वो आपको अलग बुक से या आपकी जो क्लासेस हैं उनसे आपको पढ़ना है, ठीक है। नेक्स्ट है रोमन के बारे में आपको पूरा ग्रीक रोमन के बारे में आपको अच्छे से पढ़ना है। किसी तरह से भी क्वेश्चन है, कंपैरिजन दे देंगे इन दोनों का आपस में, या इन दोनों के बारे में थोड़ा थोड़ा पूछ लेंगे आपसे, और या फिर पूरे युद्ध आपसे पूछ लेंगे कौन सा युद्ध ग्रीक का है, कौन मतलब इसमें क्या क्या कुछ हुआ, तो वो सारे जैसे इसमें बहुत सारे हम ग्रीक सिविलाइजेशन पढ़ते हैं। और उसके बाद जो है आपका नोमैडिक पीपल, सेंट्रल एशिया, इसमें वही यायावर साम्राज्य पूरा उनके बारे में आपको पढ़ना है, उनकी दशमलव नीति की आपसे पूछ लिया जाए, चंगेज खां के बारे में आपसे डिटेल में पूछ लिया जाए, चंगेज खां के उत्तराधिकारी के बारे में या उनके अभियान जो रहे हैं चीन की तरफ जितने भी उन्होंने किया उनके बारे में पूछा जा सकता है। The dark age feudalism empire, इसमें ये वाला जो टॉपिक है आपको इलेवेंथ की एनसीईआरटी में अच्छे से मिल जाएगा, फिर इसकी डिटेल आप किसी भी बुक से पढ़ सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है पुनर्जागरण और धर्म सुधार आंदोलन में, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कुछ भी पूछा जा सकता है। किसी स्पेशल एक विद्वान के बारे में, स्पेशल एक चित्रकार के बारे में, उनकी चित्रकारियों के बारे में कुछ भी इससे आपसे पूछा जा सकता है। या प्रोटो जो कैथोलिक धर्म कौन सा था, प्रोटेस्ट धर्म कौन सा था, अलग-अलग धर्म, इनकी तुलना आपसे पूछी जा सकती है कि दोनों को कंपैरिजन करके बताइए कि किसमें क्या कमी थी, किसमें क्या खासियत थी, किसका कौन जनक था, किसकी स्थापना किसने की थी, तो इस तरह आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है।
और कैपिटलिज्म, ये वाले जो है आपको औद्योगिक क्रांति वाला टॉपिक बहुत अच्छे से पढ़ना है। औद्योगिक क्रांति के इसमें इफेक्ट पूछे जा सकते हैं, खोज पूछी जा सकती है, ठीक है। और जो आपका जो आपका साम्राज्यवाद है या फिर उपनिवेशवाद है, दोनों को में डिफरेंस पूछा जा सकता है। उपनिवेशवाद क्या है और साम्राज्यवाद क्या है, दोनों के अलग अलग डेफिनेशन आपको लिखनी है, फिर उनके बाद कंपैरिजन बताना और क्या कुछ है, किसने स्टार्टिंग की, कैसे हुआ ये, कौन कौन किसका उपनिवेशवाद रहा है, कौन किसमें स्टार्टिंग हुई है साम्राज्यवाद उपनिवेशवाद की, इस तरह, ठीक है। और जापान 1840 से 1459, ठीक है, जापान और चाइना इन 1840 से स्टार्ट करके 1949 की इनकी डिटेल जो है आपको पढ़नी है। क्वेश्चन को कैसे भी पूछा जाए, इनमें कंपैरिजन पूछा जाए या फिर इनके बारे में अलग अलग जो भी रहे हैं नेता वगैरह उनके बारे में पूछा जा सकता है, ठीक है। ये तो एक तरह से आपका क्या था सिलेबस, मैंने दोबारा से ही डिफाइन किया कि भाई यही आपका सिलेबस है और उस तरीके के क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं। अब मैं कुछ जो क्वेश्चन है वो नेक्स्ट क्लास में जो क्वेश्चन आपके रहेंगे ना वो मैं आपको लेके आऊंगी कि क्वेश्चन कैसे कैसे बन सकते हैं, ठीक है, किस तरह की क्वेश्चन की जो स्टेटमेंट है वो कैसी आएगी वो मैं नेक्स्ट क्लास में आपको पढ़ा दूंगी। इसमें थोड़ा सा मैं आपको एक पेपर है वो मैं दिखा देती हूँ आपको। एक पेपर जो इसका है आपने देखा होगा एचपीएससी का 2022 का जो एग्जाम है, देखिए इसके बारे में मैं थोड़ी सी आपको क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा बता सकती हूँ कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं जो आपको पता चल जाएगा इससे, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन ना दिखे तो मैं आपको क्वेश्चन बता दूंगी पढ़ के, क्योंकि इसमें शायद थोड़ा ब्लर है। एक मिनट, हम्म स्टार्टिंग, एक मिनट, देखिए क्वेश्चन का स्टार्टिंग यहाँ से है। ये एचपीएससी का एग्जाम है, एचसीएस का, नोट एचपीएससी, एचसीएस का एग्जाम है। इसमें आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए क्वेश्चन का, जो ये तो आठ आठ पंद्रह पंद्रह नंबर के क्वेश्चन पूछे गए हैं, हमसे इससे कम भी पूछे जा सकते हैं। देखो आठ नंबर में हम इसको तो लिख सकते हैं और दस नंबर में भी लिख सकते हैं इसको, ठीक है, किसको भाई, इस वाले को। पर कुछ स्टेटमेंट ऐसी हो जाती है कि हमने इतनी मोटी मोटी बुकें तो पढ़ी हुई नहीं है। जो बच्चे यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, एचसीएस के जो एग्जाम दिए उन्हें तो मोटी बुक पढ़ी होगी, पर जो नॉर्मल PGT की तैयारी कर रहे हैं तो उन्होंने अपना ठीक लेवल देख के ही तैयारी की है। तो अगर इसको सिंधु घाटी सभ्यता के नगरीय स्वरूप है तो इसको आप दस नंबर में बिल्कुल लिख सकते हो उसके बारे में, ठीक है, ये आपका हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन पूछा गया है किसने, एचपीएससी ने एचसीएस के एग्जाम में इसको पूछा गया है। उसके बाद थेरवाद बौद्ध धर्म, ठीक है, इन्होंने इसको आठ नंबर में पूछा हुआ है, पर आपने आठ नंबर में इसके बारे में नहीं पढ़ा हुआ है, ठीक है, आपने इसको तीन चार नंबर में आप कर सकते हो, पांच नंबर में कर सकते हो, देखो हम दस नंबर में इसको नहीं कर सकते, तो आपको यहाँ पे एक क्वेश्चन और ऐड मिलेगा, ठीक है, तो आप उसको कर सकते हो। तो ये आपके जैसे हीनयान, महायान, थेरयान, जो वज्रयान है, इन सब जो शाखाएं हैं इनके बारे में पूछा जाता है, तो वही चीजें हैं। अब चोलकालीन वाला तो हमारे में नहीं है, चोलकालीन वाली जो हिस्ट्री हमसे तो हमारे सिलेबस में नहीं है, ठीक है। बलबन का राजतव सिद्धांत है, बलबन का राजतव सिद्धांत, ठीक है। तो ये बलबन के बारे में इसकी सारी नीतियां है, चाहे सिजदा है, पाबोस है, और वो क्या ही अपने आप को समझता था, क्या उसकी स्टेटमेंट थी, सारी चीजें इसमें आपको ऐड करनी है, बलबन का सिद्धांत, ठीक है। बलबन की पूरी नीतियां, उसकी गद्दी पर बैठने के बाद उसने जो जो कार्य किए और जो भी उसके बयान, सब इसमें आपके उसके सिद्धांत में लिख देनी है। मराठों का केंद्रीय प्रशासन, मराठा वाला टॉपिक आपको अच्छे से याद करना है, मराठों वाला टॉपिक, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है, शायद से हमारे सिलेबस में वो छूट गया है, हाँ हाँ, उसमें जो स्टार्टिंग होती है ना हमारी मॉडर्न हिस्ट्री की, मॉडर्न हिस्ट्री की जो स्टार्टिंग होती है वहाँ पे जो क्वेश्चन है, एक मिनट पहले इसमें देख लेते हैं, लास्ट में बता दूंगी। मराठों जैसे स्टार्टिंग होती है कि यूरोपीय कंपनियों का भारत में आगमन, ये हमारा टॉपिक है, ये अभी अभी हमने नोटिस नहीं किया। भारतीय कंपनियों का जो है, विदेशी कंपनियों का भारत में आगमन, तो आपको सारी कंपनियां पढ़नी है वे, ठीक है, चाहे आपकी डच है, चाहे आपकी फ्रांसीसी है, डेनिश है, और आपकी पुर्तगाली है, अंग्रेज है, सारों की डिटेल पढ़नी है, आपस में उनके युद्ध पढ़ने हैं, किस किस के बीच किस किस का युद्ध होता है वो पढ़ना है, वो सारी डिटेल आपको जाननी है उसमें, ठीक है। और फिर जब उनके मराठों के साथ युद्ध होते हैं, बंगाल के नवाबों के साथ युद्ध होते हैं, वो भी आपको डिटेल में पढ़नी है, वहां से भी क्वेश्चन बनते हैं। तो जैसे मराठों का केंद्रीय प्रशासन सीधा पूछा गया, तो प्रशासन बहुत अच्छे से हम डिटेल इसकी दस नंबर में भी कर सकते हैं, क्योंकि मराठों के प्रशासन के बारे में बहुत अच्छे से बातें बताई गई है, ठीक है। तो ऐसे ही आपको किसी भी बंगाल के बारे में पूछा जाए, वहां की नीतियों के बारे में पूछा जा सकता है, अंग्रेजों की बंगाल के लिए नीतियां पूछी जा सकती है, तो वो इस तरह के क्वेश्चन आपको याद रखने हैं, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, इसमें आपका पूछा गया है, ये आपका एंशिएंट वाला पार्ट में क्या पूछा गया है कि जो मौर्य साम्राज्य प्राचीन भारत का एक वृद्धतम राज्य है और उसे संचालित करने हेतु एक विस्तृत प्रशासन की आवश्यकता थी, मौर्यों के अधीन प्रशासनिक ढांचे की विवेचना कीजिए। तो ये मौर्यों के बारे में पूछा गया है, तो सीधा सीधा आपसे पहले मौर्यों के बारे में हमने थोड़ा बताना है इंट्रोडक्शन, और उसके बाद उसकी जितना भी प्रशासन के बारे में हमें जानकारी है, उसके प्रशासनिक ढांचे के बारे में, वो सारी जानकारी उसकी लिखनी है हमें। लास्ट में जो हम अक्सर मौर्य और गुप्त काल के प्रशासन के बारे में बहुत डिटेल में पढ़ते हैं, बहुत सारे पेजेस आपको स्पेशली पढ़ाए जाते हैं, तो वही आपको इसमें ऐड करना है। मौर्य प्रशासन की सर्वाधिक प्रबल विशेषता, इन्होंने ये पंद्रह पंद्रह नंबर में पूछे गए, हमारे पंद्रह के नहीं आएंगे, हमें पांच पांच में भी पूछा जा सकता है, हमें दस क्वेश्चन, बस आप ये देखना कि किस तरह से क्वेश्चन पूछा गया है। ये क्या है, केंद्रित और एकात्मक राज्य की स्थापना की गई है, इसका विश्लेषण करना। इसमें भी मौर्य के प्रशासन में क्या ही उसने पूरे के पूरे देश में एक एकता स्थापित की है, तो उनकी जो केंद्रीय शासन रहेगा, उनका जो प्रांत रहेंगे, वो सब आपको इसके अंदर लिखने हैं, ठीक है। इसमें तो सारे वो लिखने होते हैं जो आपके उनके जो जो मंत्री रहेंगे, उनके जो कार्य रहेंगे और उन्होंने क्या कहाँ प्रशासन संभाला। इसमें लिखा जाएगा, केंद्रीय और एकात्मक राज्य में लिखा जाएगा कि उनके हम केंद्रीय प्रशासन जो है वो कैसे स्टार्ट हुआ, कौन उस शक्ति को संभालता था, कौन प्रांत को संभालता था और वह क्या क्या कार्य करते थे। इसमें एकात्मकता के बारे में लिखा जाएगा और कैसे कैसे प्रांतों की जानकारी केंद्र तक पहुंचती थी, कैसे हैंडल की जाती थी चीजें, वो सब।
अशोक के अधीन के जो मौर्य राजतंत्र का स्वरूप, पितृव्रत, कल्याणकारी, इसमें वही मैंने आपको बताया कि इसमें इसके सारी धर्म नीति, कल्याणकारी राज्य के लिए जो कार्य किए वो इसमें लिखे जाएंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो रहेगा कुतुबुद्दीन ऐबक और इल्तुतमिश की जो भी आर्थिक और किसका, इन्होंने जो भी नीतियां चलाई थी, चाहे इक्ता प्रणाली है, चाहे आर्थिक चीजों को लेके, चाहे इन्होंने कोई भी प्रथा चलाई थी, वो सारी इनकी डिटेल में आपको लिखनी है, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में जो भी उसने कृषि सुधार नीति चलाई थी, टैक्स को कैसे कैसे कम ज्यादा उसने किया था, क्या बाजार प्रणाली उसने चलाई थी, ठीक है, कि कौन कौन सदस्यों को बाजार में और कृषि विभागों में उसने नियुक्त किया था, ये सब आएगा। मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक की आर्थिक सेम इनके भी, इनके अंदर भी यही चीजें पढ़नी है, जैसे हमने अलाउद्दीन के बारे में पढ़ा, जैसे हमने कुतुबुद्दीन इल्तुतमिश के बारे में पढ़ा, ठीक है। इनका स्टार्टिंग बेस राजनीति नहीं पूछी जा रही है इसमें, सब इनकी आर्थिक, कृषि, प्रशासन ये पूछा जा, राजनीति तो कोई पूछ ही नहीं रहा है इसमें तो, ठीक है। मुगल भारत में मनसबदार व्यवस्था उत्पत्ति, वो मैंने आपको बताया था कि मुगल काल में मनसबदारी, जागीरदारी, वो अच्छे से जात और सवार ये वाली मनसबदारी व्यवस्था ये हमने अच्छे से किया हुआ है, ठीक है। उसके बाद जागीर, इजारा व्यवस्था, ये सारी आपको अच्छे से पढ़नी है। नेक्स्ट जो है रेतवाड़ी व्यवस्था, इसको डिटेल में हमसे तो ये पंद्रह नंबर में नहीं पूछा जाएगा, ठीक है, आठ नंबर में, हाँ आठ में आप इसको कर सकते हो, आठ में रेतवाड़ी को आप कर सकते हो, जो स्थायी बंदोबस्त है रेतवाड़ी, इनको डिटेल में आपसे अलग अलग एक एक के बारे में पूछा जा सकता है, या तीनों को इकट्ठा भी आपसे पूछा जा सकता है दस नंबर में, ठीक है। उसके बाद 1919 का अधिनियम, तो 1773 से 1935 तक के जो भी अधिनियम है वो सब आपको पढ़ने हैं। स्वतंत्र भारत में भूमि में जो सुधार हुए, ये स्वतंत्रता के बाद वाला क्वेश्चन पूछा है, उसके बाद जो भूमि में सुधार हुए थे, ठीक है। अंग्रेजी औद्योगिक क्रांति के सामाजिक प्रभाव, अंग्रेजों ने जो यहाँ पे औद्योगिक क्रांति स्टार्ट की थी उस पे भारत पे क्या प्रभाव पड़े थे, यहाँ का जो हस्तशिल्प है वो नष्ट हो चुका था, महंगाई बहुत ज्यादा आ चुकी थी, यहाँ के जो लोग हैं वो फैक्ट्रियों में मजदूर बन चुके थे, ठीक है, और यहाँ का जो सामान है, जो जो फेमस चीजें सब नष्ट हो चुकी थी, वहाँ का तैयार माल यहाँ सस्ते दामों पर बेचा जाता था, यहाँ से कच्चा माल वहाँ ले जाया जाता था। ये जो, जो इफेक्ट पड़ते गए जो भारत की इकोनॉमी पे, वो सारे के सारे लिखने हैं। सोवियत संघ का पतन, रूस के बारे में जो इन्होंने लिखा हुआ है ये, ठीक है। उसके बाद है उग्रवाद, उदारवाद और उग्रवाद जो है, इनमें दोनों में हम, हम डिटेल में पढ़ना है, इनके नेता आपको पता होने चाहिए, इनका कंपैरिजन, इनकी नीति क्या रही थी, इनकी नीति क्या रही थी, ये किस तरह से अंग्रेजों से अपनी बात मनवाना चाहते थे, ये किस तरह से मनवाना चाहते थे। आपको पता है उदारवादी हमेशा भिक्षावृत्ति में और अपने पत्थर को लिख के ये सब चीजें डिस्कशन करके मानना चाहते थे, बट ये इन चीजों में बिलीव नहीं करते थे, ठीक है। उसके बाद है बीसवीं सदी में ये उग्रवाद के बारे में ही पूछ रहा है, इसी के तीन पार्ट, क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें तीन पार्टों में से पूछा गया, हमें भी ऐसे तीन पार्टों में एक ही क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। बंगाल के स्वदेशी आंदोलन में यह कैसे रूपांतरित हुआ है, मतलब ये कह रहे हैं कि उग्रवाद कौन थे, उदय कैसे हुआ, उग्रवाद कौन थे, जिनमें लाला लाजपत राय आपके जो बाल पाल बाल थे, बाल पाल लाल थे, ये थे ना, अरविंद घोष थे। तो ये कह रहे हैं कि पहले उदारवादी नीति थी तो फिर उग्रवादी नीति कैसे आई, और फिर इनका उदय के कारण क्या थे। उदय के कारण यही थे कि ये उदारवादी चीजों से बिल्कुल भी पसंद नहीं कर रहे थे, क्योंकि अंग्रेज उनकी बात मान रहे थे, धीरे धीरे अंग्रेज शोषण कर रहे थे। और ये आंदोलन में कैसे रूपांतरित हुआ, तो 1905 में जो बंगाल विभाजन है उसके बारे में डिटेल बतानी है, ठीक है। और क्या ही कारण रहे थे, क्या इनकी अलग अलग इनकी नीतियां भी अलग लगती है। कहते थे कि हम बंगाल विभाजन को इस तरीके से चलाना चाहते हैं, उदारवादी चाहते थे हम इस तरीके से, तो वहां भी इनके मतभेद हुए थे, ठीक है। एक राष्ट्रीय नेता के रूप में सुभाष चंद्र बोस का उदय, इसकी पूरी डिटेल आपको सुभाष चंद्र बोस की याद रखनी है, कहाँ इसका जन्म हुआ, कहाँ कहाँ क्या, ठीक है। उसके बाद राजनीति में कैसे आया और फिर राजनीति से इसका इस्तीफा कैसे दिया इसने, कैसे इसके जो है उसमें जो अधिवेशन हुआ था महात्मा गांधी से, कैसे इनके क्या हो गए थे, झगड़े हो गए थे। जब सीता भी पट्टा रमैया के साथ ये जीत गए थे, सीता भी पट्टा रमैया जो हार गए थे, महात्मा गांधी ने कहा सीता भी पट्टा की हार ही मेरी हार है। तो इस तरह से फिर इनके बीच जो है डिस्प्यूट हो गए और ये यहाँ से चला गया था। और ये जो गांधी जी की वो बात थी जिसने भगत सिंह आज़ाद इनको नहीं आज़ाद कराया था, अपनी उसमें प्रार्थना पत्र में नहीं लिखा था, फांसी से नहीं बचाया था, कहीं ना कहीं इन नीतियों से भी ये नाराज थे महात्मा गांधी की। तो ये चीजें थी। उसके बाद है इन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में, अब ये भारत से चले जाते हैं कहाँ पे, जर्मनी, जापान, टोक्यो, वहां पे इनकी क्या-क्या आंदोलन नीतियां रहती है, क्या-क्या स्टार्ट करते हैं, वो सब आपको डिटेल में। तो मैं सिर्फ क्वेश्चनों को बता रही हूँ, ना कि हमारे क्वेश्चन है, ठीक है। विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध हमारे सिलेबस में नहीं है। उसके बाद हमारे सिलेबस में तो फिर वर्ल्ड हिस्ट्री के ये सारे टॉपिक है, मेसोपोटामिया है, हड़प्पा और मेसोपोटामिया की कंपैरिजन आपसे पूछी जा सकती है, ठीक है। आपके बाद यूनान, यूनान में जितने भी युद्ध होते हैं, फारस के साथ युद्ध हो, पेलोपोनेस का युद्ध है, ठीक है, बहुत सारे युद्ध है, वो सारे आपको डिटेल में लिखे पूछे जा सकते हैं। तो वो सारी आपकी जानकारी के लिए मैंने आपको थोड़ा सा एक ओवरव्यू दिया है। नेक्स्ट जो क्लास है उसमें क्वेश्चन को कैसे, क्वेश्चन का लेवल कैसे आ सकता है, मैं इस तरह के क्वेश्चन आपके लिए लेके आऊंगी, ठीक है। भी इस तरह की क्वेश्चन की स्टेटमेंट आ सकती है। तो आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी तो अच्छे से पढ़नी ही पढ़नी है, जिसको मैं पहले दिन से ही फोकस कर रही हूँ, पर वो सफिशियंट नहीं है। उसके बाद आपको पीजी तक का डीप मैटर आप में हर टॉपिक में पढ़ना है और आपको सबसे मेनली लिख के देखने की प्रैक्टिस है। जितना मर्जी लिखोगे, जितना ज़्यादा लिखोगे, आप वहीं तक परफेक्ट रहोगे। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है, क्योंकि बार बार कह रहे थे कि मैम आप भी एक सब्जेक्टिव पर क्लास बना दीजिए, हमें चीज़ें समझ नहीं आ रही है। तो I hope आपको 70-80% चीज़ें अब अच्छे से समझ आ गई होंगी। कुछ जो नहीं आई है वो आप कमेंट कर सकते हो, नेक्स्ट क्लास में मैं उसके लिए बता दूंगी आपको। और मेरे जो भी बच्चे हैं सबके पास मेरा पर्सनल नंबर है, आप वहाँ पे मैसेज कर सकते हो, पूछ सकते हो। ओके, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। Bye bye.